आज हम milk masala powder बनाएंगे। ये dry fruits का पाउडर है। ये बहुत ही हेल्दी और परफेक्ट है बच्चों और बड़ों के लिए। ये झटपट से तैयार हो जाता है और इसे आप आराम से फोर टू फाइव मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं।
Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ doodh masala की recipe. So let's move on to the video.
Doodh masala powder बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच बादाम, दो बड़े चम्मच काजू, एक बड़े चम्मच पिस्ता। इसे धीमी आंच पे चलाते हुए दो मिनट तक भून लेंगे ताकि अगर इसमें थोड़ी बहुत नमी हो तो वो दूर हो जाए। दो मिनट हो चुके हैं, dry fruits अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर, एक छोटी चम्मच सौंठ पाउडर। इसका टेस्ट अच्छा आता है, पर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच सौंफ पाउडर। अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। Dry fruits ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसे इस जार में निकाल लेते हैं। Dry fruits में से तेल अलग ना हो इसलिए हम इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून शुगर। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच केसर। अब इसे हम पीस लेते हैं। ये देखिए, इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। अब इसे हम एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लेंगे। इसे फ्रिज में रख के थ्री मंथ तक यूज़ कर सकते हैं और फ्रीज़र में रख के फोर टू फाइव मंथ तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं। doodh masala बनाने के लिए एक बर्तन में डालेंगे दूध, स्वाद अनुसार चीनी। अब इसमें डाल देंगे doodh masala powder और इसमें एक उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। इसे कप में निकाल लेते हैं। देखिए केसर का कलर कितना अच्छा आया है।
इसे बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता से गार्निश कर लेते हैं।
milk masala बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.